नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel newideasyt में। साथियों, आज से हम लोग O level का पहला पेपर, जिसका मॉड्यूल कोड है m1-r5 और पेपर का नाम है information technology tools and network basics, जिसे हम लोग शॉर्ट में IT tools and network basics बोलते हैं, उसका बैच शुरू कर रहा हूं। बेसिकली आपका जो पेपर पहला है m1-r5, उसका आपको सिलेबस पता होना चाहिए और आपको किस चैप्टर में ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है ये भी आपको पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि जो पेपर पहला है इसमें टोटल नौ चैप-, नौ चैप्टर हैं, नाइन चैप्टर हैं। पहला है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, दूसरा चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इन दोनों चैप्टर से आपके एग्जाम में अधिकतम 10 मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। वहीं वर्ड प्रोसेसिंग, स्प्रेडशीट, प्रेजेंटेशन, इनसे आपके अधिकतम 20, 20, 20 मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। ध्यान दीजिए, जो आपका सिलेबस है उसमें वर्ड प्रोसेसिंग के रूप में आपको लिब्रे ऑफिस राइटर, स्प्रेडशीट के रूप में लिब्रे ऑफिस कैल्क, प्रेजेंटेशन के रूप में लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस पढ़ना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपके एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ लिब्रे ऑफिस से ही क्वेश्चन आएंगे, बल्कि M S Word, M S Excel और एम एस पावर पॉइंट से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको लिब्रे ऑफिस और एम एस ऑफिस दोनों पर फोकस करना होगा, क्योंकि आपके एग्जाम में दोनों से ही क्वेश्चन आएंगे। अगला है introduction to internet and W W W, email, social networking and e governance services. तो इन दोनों चैप्टर से भी एक चैप्टर ये हो गया, एक चैप्टर ये हो गया, इन दोनों को मिलाकर अधिकतम 20 मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। और आपको पता ही होगा कि जुलाई 2022 से जो एग्ज़ाम होंगे वो न्यू एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग होंगे, जिसमें आपके 100 एमसीक्यू आएंगे और साथ ही हर मॉड्यूल का एक प्रैक्टिकल भी होगा। तो आपको तैयारी अच्छी तरीके से करनी है, क्योंकि यहाँ पर तुक्का से काम नहीं चलने वाला है। अगला जो चैप्टर है digital financial tools and applications, overview of future skills and cyber security. तो इन दोनों चैप्टर को मिलाकर अधिकतम 10 मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा आपको परेशान करने वाले हैं एमसीक्यूज, वो आपके चैप्टर नंबर छः और सात और ऑपरेटिंग सिस्टम, इनसे जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं ई गवर्नेंस सर्विसेज से, सबसे ज़्यादा यही आपको परेशान करेंगे। तो एमसीक्यू के रूप में आपको इन पर सबसे ज़्यादा फोकस करने की नीड रहेगी। अगर आप चैप्टर वाइज अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे तो आप एमसीक्यू को आराम से बीट कर पाएंगे। सो आज हम लोग जो पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, यहाँ से शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें हम लोग कंप्यूटर का जो बेसिक है उसके बारे में जानेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. एक बात और कि जो ये एमसीक्यूज का पैटर्न है, इसके लिए हमने आप लोगों के लिए एक वेबसाइट डेवलप कर दी है एग्जाम जिला डॉट कॉम, जहाँ पे आप O level, ट्रिपल सी व अदर एग्जाम का हिंदी में free of cost online test दे सकते हो। बट अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं और आपको इंग्लिश लैंग्वेज में ऑनलाइन टेस्ट देना है O level का, ट्रिपल सी का, तो आपके लिए वेबसाइट है प्राइम ज्ञान डॉट कॉम। तो यहाँ पर जाकर आप टॉपिक वाइज या फिर प्रैक्टिस सेट के रूप में इंग्लिश में online test free of cost दे सकते हो। तो इंग्लिश के लिए प्राइम ज्ञान डॉट कॉम, हिंदी के लिए एग्जाम जिला डॉट कॉम। सो आते हैं टॉपिक के ऊपर और बात करते हैं कंप्यूटर है क्या, इसका क्या बेसिक है। बेसिकली जो ये कंप्यूटर है ये डायरेक्टली कंप्यूटर ही नहीं बना, बल्कि इसके पहले भी कई सारे इन्वेंशन किए गए और उसी की सीरीज़ में पहले आया अबैकस। और आपको पता होगा कि जो अबैकस था उसमें एक फ्रेम था और उसमें वायर थे और उसमें प्लास्टिक की बॉल थी, जिनकी हेल्प से आप जो बेसिक टास्क थे ऐड करने का, सब्ट्रैक्ट करने का, मल्टीप्लाई करने का, डिवाइड करने का, वो कर पा रहे थे। देन इसके बाद आया ब्लेज, इसके बाद आया पास्कलाइन, जिसको ब्लेज पास्कल के द्वारा डेवलप किया गया था, जो कि एक मैकेनिकल डिवाइस थी। उसके बाद भी कई इन्वेंशन हुए, तब जाकर वहां पर कंप्यूटर बना। तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा और इंस्ट्रक्शन को इनपुट के रूप में लेता है, वह प्रोसेस करने के बाद जो प्रोसेस्ड डेटा है उसको दिखाता है, जिसे हम लोग आउटपुट कहते हैं। मतलब यह है कि जो कंप्यूटर है ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या ऐसी मशीन है जिसमें हम डेटा और इंस्ट्रक्शन, डाटा और निर्देशों को इनपुट के रूप में देते हैं। देन जो कंप्यूटर के प्रोसेसिंग यूनिट्स हैं उस डेटा को जो हमने दिया था उसको प्रोसेस करते हैं। प्रोसेस करने के बाद एक रिजल्ट तैयार होता है जिसको बोलते हैं इंटरमीडिएट रिजल्ट, उसको स्टोर किया जाता है। देन जो प्रोसेस्ड डेटा था जिसे हम लोग आउटपुट कहते हैं वो हमें मिलता है, जिसे हम लोग आउटपुट डिवाइस में देख सकते हैं।
ठीक है, बात करें कि जो कंप्यूटर शब्द है ये किस भाषा से आया है, तो कंप्यूटर लैटिन भाषा के शब्द कंप्यूटारे से बना हुआ है। ठीक है, हालांकि कई लोग इसे इंग्लिश का जो कंप्यूट शब्द है इससे मानते हैं, तो अलग-अलग जो लेखक हैं, अलग-अलग इन्वेंटर हैं, उनका अपना अलग-अलग मानना है। तो जो कंप्यूटर है इसका मतलब क्या है, गणना करना, यानी कि कैलकुलेशन करना। बेसिकली जो कंप्यूटर होता है ये हमारी लैंग्वेज को नहीं समझता है, जो कि होती है डेसिमल लैंग्वेज। बेसिकली जो भी हम लोग आपस में बातचीत करते हैं, मान लीजिए मैंने बोला फाइव, मैंने बोला टेन, तो ये क्या है, ये एक डेसिमल नंबर सिस्टम है जिसका हम यूज़ अपने दैनिक दिनचर्या में करते हैं। तो जो ये ह्यूमन की भाषा है वो कंप्यूटर नहीं समझता है, बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ जो टास्क होते हैं, जो भी प्रोसेसिंग होती है, वो जीरो और वन के रूप में करता है। यानी कि जो कंप्यूटर है वो सिर्फ और सिर्फ दो अक्षरों को जानता है, पहला है जीरो और दूसरा है वन, और इनको हम लोग मोहब्बत से बिट कहते हैं। बेसिकली आपने सुना होगा बाइनरी नंबर सिस्टम के बारे में, जिसका बेस टू होता है, उसमें सिर्फ और सिर्फ दो बिट, कौन-कौन सी, जीरो और वन का ही यूज किया जा सकता है। जीरो का मतलब होता है ऑफ, वन का मतलब होता है ऑन, और इसी लैंग्वेज को हम लोग बोलते हैं मशीन लैंग्वेज, जो कि कंप्यूटर समझता है, और इसे हम लोग लो लेवल लैंग्वेज भी कहते हैं। तो जो कंप्यूटर का बेसिक डेफिनेशन है उसके बारे में आपको जानकारी हो गई होगी, और मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर एक पिक दे रखी है। इसमें आप देख पा रहे होंगे कि ये एक डेस्कटॉप कंप्यूटर है, ये लैपटॉप है, ये स्मार्टफोन है, ये टैबलेट है और ये मॉनिटर है, यानी कि आप इसको बोल सकते हैं डेस्कटॉप कंप्यूटर। बेसिकली जो डेस्कटॉप कंप्यूटर है या फिर लैपटॉप है, इसमें अंतर यही होता है कि डेस्कटॉप में मॉनिटर अलग, कीबोर्ड अलग, माउस अलग, जो आपका प्रोसेसिंग यूनिट है वो अलग होता है, जबकि लैपटॉप क्या है, पोर्टेबल होता है। इसमें इन सारे ही पार्ट को एक ही में मर्ज कर दिया गया है। आप सेम टास्क डेस्कटॉप और लैपटॉप पे करते हो। हालांकि इसके बीच में कुछ डिफरेंशिएट हैं, डिफरेंस हैं, जो कि इसकी बैटरी को, इसकी पोर्टेबिलिटी को अलग करते हैं। बेसिकली जो लोग कंप्यूटर बैकग्राउंड से नहीं हैं, वो पहली बार कंप्यूटर सीख रहे हैं, तो मैं उनके बारे में यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी देना चाहूँगा।
बेसिकली जो ये आपको दिख रहा है डेस्कटॉप कंप्यूटर, इसमें जो ये आपको टीवी जैसा दिख रहा है इसको हम बोलते हैं मॉनिटर, और ये एक आउटपुट आउटपुट डिवाइस है जहां पे आप आउटपुट देखते हो। देन इसके बगल में आपको दिख रहा होगा एक छोटा सा पैनल जिसमें आपको कई सारी कीज दिख रही हैं, तो इसको हम बोलते हैं कीबोर्ड, जिसमें डिफरेंट टाइप की लाइक कंट्रोल, अल्ट, शिफ्ट, है ना, टैब, नम की, अल्फ़ाबेट की, फंक्शन की, ये सारी की इसमें होती हैं। वहीं आपको एक दिख रहा होगा डिवाइस जिसमें एक डिवाइस है और इसका ये वायर इसमें कनेक्ट हुआ है, तो इसको हम लोग बोलते हैं माउस, जो कि एक पॉइंटिंग डिवाइस है। आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर मैं माउस से हिला हिला रहा हूँ, पॉइंट कर रहा हूँ, तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर एक पॉइंट जैसा है जो कि कर्सर के रूप में है। इसके बाद जो ये आपको डब्बा जैसा दिख रहा है इसको हम बोलते हैं कैबिनेट। क्या बोलते हैं? कैबिनेट, या फिर आप इसे केस भी कह सकते हो। अधिकतर लोग इसे सीपीयू इसलिए कहते हैं क्योंकि जो ये डब्बा है, जो ये कैबिनेट है, इसके अंदर कई सारे पार्ट्स अवेलेबल होते हैं जो कि एक कंप्यूटर के जो टास्क होते हैं, कंप्यूटर का स्ट्रक्चर होता है, उसको डिफाइन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसा कि जो ये डब्बा है इसके अंदर आपको मिलता है मदरबोर्ड, एसएमपीएस, सीपीयू। इसके अंदर एक सीपीयू होता है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा इमेज सीपीयू की। तो जो सीपीयू है जो कि कंप्यूटर का ब्रेन होता है, जो कि इस डब्बे के अंदर मदरबोर्ड पे बैठाया जाता है, इसी के नाम पे हम लोग इस डब्बे को बोलते हैं सीपीयू। जबकि असल में ये सीपीयू नहीं है, इसके अंदर मदरबोर्ड होता है, उस मदरबोर्ड में सीपीयू बिठाया जाता है, सीपीयू लगा होता है। तो सीपीयू होता है, मदरबोर्ड होता है, आपकी storage device like hard disk, SSD वगैरह होती है, एसएमपीएस होता है, राइटर होता है, सीमोस बैटरी होती है, रैम होती है, और भी कंपोनेंट होते हैं। बेसिकली आपको यहाँ पर कुछ पोर्ट दिखाई दे रहे होंगे, कुछ होल दिखाई दे रहे होंगे, तो इसको हम बोलते हैं क्या? यूएसबी पोर्ट। हालांकि यहाँ पर आपको ऑडियो पोर्ट भी देखने को मिल जाता है, ये डिपेंड करता है कि आपने कौन सी कैबिनेट ली है। वहीं पे जो ये आपको बड़ा सा बटन दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं पावर ऑन ऑफ बटन, और इसी में एक छोटा सा बटन होता है जिसको जिसका यूज़ हम लोग कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने के लिए करते हैं, जिसे हम लोग रीसेट बटन कहते हैं। बेसिकली जो भी आपके पास डिवाइस अवेलेबल हैं जिसका फेस यूएसबी इंटरफेस टाइप का है, उसे आप लोग यूएसबी इंटरफेस में कनेक्ट करते हो।
ठीक है, तो ये डेस्कटॉप कंप्यूटर है, ये लैपटॉप है और ये टैबलेट है। अब बात ये आती है कि जो कंप्यूटर है इसका फुल फॉर्म क्या है, तो सी से हो जाएगा कॉमनली, ओ से हो जाएगा ऑपरेटेड, एम से हो जाएगा मशीन, पी से हो जाएगा particularly, U used for, T technical, E educational, R for research. यानी कि commonly operated machine particularly used for technical, educational and research, ये कंप्यूटर का फुल फॉर्म होता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कंप्यूटर के जनक के रूप में किसे जाना जाता है, तो आंसर आएगा चार्ल्स बैबेज। चार्ल्स बैबेज को हम लोग फादर ऑफ कंप्यूटर कहते हैं। अगर मैं आपसे कहना चाहूं कि जो पहली मैकेनिकल मशीन थी जिसमें हम लोग ऐड कर पा रहे थे उसे किसके द्वारा इन्वेंट किया गया, तो आंसर आएगा ब्लेज पास्कल। नाम क्या था डिवाइस का? पास्कलाइन। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जबकि जो पहली कैलकुलेशन डिवाइस थी उसका नाम क्या था? अबैकस। तो ये दोनों पॉइंट में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो कंप्यूटर होता है वो बाइनरी सिस्टम यानी कि ज़ीरो और वन का यूज करता है, और बाइनरी डिजिट ज़ीरो और वन को ही हम लोग बिट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? बिट्स कहते हैं। आपको यहाँ पर एक फ्लो डायग्राम दिया गया है जिसमें दिखाया गया है कि सबसे पहले यूजर क्या करता है, इनपुट देता है, इंस्ट्रक्शन देता है, उसी के आधार पर प्रोसेसिंग यूनिट के द्वारा प्रोसेस किया जाता है। देन जो प्रोसेस्ड डेटा होता है जिसे हम लोग आउटपुट कहते हैं वो आपको दिखाई देता है आउटपुट डिवाइस में। तो मान लीजिए आपने कुछ डेटा इनपुट किया, क्या आपने कुछ डेटा इनपुट किया और जो डेटा होता है ये एक मीनिंगफुल डेटा नहीं है, इसका कोई भी एक मीनिंग नहीं होता है, ये एक रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स में होता है। तो आपने कोई डेटा एंटर किया, प्रोसेसिंग यूनिट के द्वारा उस डेटा को प्रोसेस किया गया, तो प्रोसेस करने के बाद जो आपको आउटपुट मिलता है उसको हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन, जो कि मीनिंगफुल होती है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है डेटा को प्रोसेस होने के बाद जो डेटा होता है प्रोसेसिंग के बाद क्या कहलाता है, तो उसको हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन। यानी कि डेटा प्रोसेस होने के बाद इंफॉर्मेशन में तब्दील हो जाता है, बदल जाता है। और इसके नीचे आप लोगों को कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम दिया गया है कि यहाँ पर क्या है, इनपुट यूनिट है, देन इसके बाद सीपीयू है। इस सीपीयू में तीन मेन यूनिट होती हैं। पहली है एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, दूसरी है सीयू यानी कि कंट्रोल यूनिट, तीसरी है एमयू यानी कि मेमोरी यूनिट। इनके द्वारा जो आपने डेटा दिया था उसको प्रोसेस किया जाएगा अलग अलग यूनिट के हिसाब से जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देन आपको यहाँ पर आउटपुट यूनिट में आउटपुट देखने को मिलता है जो कि इंफॉर्मेशन होती है। तो ये थी कंप्यूटर की बेसिक जानकारी। अब हम बात कर लेते हैं कि जो कंप्यूटर है उसकी क्या विशेषताएं हैं। साथियों, अगर आप लोग इस कंप्लीट बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें आपको कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने पहले 50 लोगों के लिए इसकी फ़ीस मात्र दो सौ पचास रुपये रखी है, जिसमें आपको कंप्लीट तैयारी, चाहे वो प्रैक्टिकल के क्वेश्चन आंसर की वीडियोज़ हों, उसके क्वेश्चन आंसर हों, एमसीक्यूज़ हों, वाइवा के क्वेश्चन आंसर हों, पीडीएफ नोट्स हों, एमसीक्यू हैं, ये कंप्लीट चीज़ें आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पहले 50 लोगों के लिए दो सौ पचास रुपये में अवेलेबल हैं। देन इसके बाद इसकी कॉस्ट दो सौ अस्सी रुपये हो जाएगी। तो अगर आप इस कंप्लीट बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं और अपने ग्रेड को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली व्हाट्सएप नंबर seven six zero seven four one eight eight one seven इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करना है, तो मैं आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। इसी में आप लोगों को ये कंप्लीट पीडीएफ नोट्स भी मिलने वाले हैं। तो जो कुछ आपको यहाँ पर दिख रहा है ये आप सब कुछ आपको इस बैच में मिलेगा। इसी प्रकार से एम टू, एम थ्री और एम फोर का भी अवेलेबल है। बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में तो speed, storage, accuracy, secrecy, versatility, repetition, accuracy, reliability, ये सारी सारी कंप्यूटर की विशेषताएं हैं। एक एक के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पीड के बारे में। तो जो टास्क एक ह्यूमन आमतौर पर काफ़ी टाइम में करता है, वही काम कंप्यूटर सेकेंड्स में, माइक्रो सेकेंड, मिनी सेकेंड्स में कर देता है। यानी कि ये मिलियंस ऑफ डेटा को एक सेकेंड में प्रोसेस कर सकता है, इतनी ज़्यादा स्पीड होती है। अगला टर्म आता है स्टोरेज, कि कंप्यूटर में जो ये इसकी फीचर्स है उसमें है स्टोरेज, कि इसमें आपके पास जो डेटा है, इंफॉर्मेशन है, उसको स्टोर करवाया जा सकता है क्योंकि इसमें मेमोरी यूनिट होती है। अगला टर्म आता है एक्यूरेसी। तो जो एक्यूरेसी है इससे तात्पर्य ये है कि जो भी आप इसमें डेटा एंटर करेंगे उसके करस्पॉन्डिंग आपको बिल्कुल एक्यूरेट, जो बिल्कुल सटीक आंसर है, सटीक रिजल्ट है, वो आपको देखने को मिलता है। भले ही आप वही काम बार-बार क्यों ना करवाएं, आपको सेम आउटपुट मिलेगा। तो यहाँ पर जो प्रिसीजन है वो काफ़ी हाई होता है। अगला है सेक्रेसी, यानी कि इसमें आप लोग एक ही कंप्यूटर में कई सारे यूजर को क्रिएट कर सकते हो, पासवर्ड से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सीक्रेट, जिसको बोलते हैं सीक्रेसी, ये फीचर मिल जाता है। अगला है वर्साटिलिटी। इसका मतलब ये है कि आप एक ही कंप्यूटर में डिफरेंट प्रकार के काम कर सकते हो, डिफरेंट टाइप के टास्क कर सकते हो। अगला टर्म आता है रिपीटिशन, कि आप कंप्यूटर से एक ही काम बार-बार करवा सकते हो, वो बोर नहीं होगा, बिल्कुल रिलायबिलिटी के साथ में, एक्यूरेसी के साथ में, स्पीड के साथ में आपको सेम आउटपुट देगा। बेसिकली रिपीटिशन को ही हम लोग डिलीजेंस भी बोल सकते हैं। अगला है एक्यूरेसी, ये दो बार रिपीट हो चुका है। अगला है रिलायबिलिटी, कि इसमें जो आपको आउटपुट मिलने वाला है वो रिलायबल होता है। आप एक ही काम बार-बार करवाएंगे तो भी जो रिजल्ट है उसमें कोई भी चेंजमेंट्स नहीं आएगा, डिफरेंस नहीं आएगा। तो ये थी कंप्यूटर की विशेषताएं। अब हम बात कर लेते हैं कि जो कंप्यूटर है इसका क्लासिफिकेशन के बारे में, वर्गीकरण के बारे में। तो जो कंप्यूटर का क्लासिफिकेशन है उसे हम आम तौर पर चार प्रकार से कर सकते हैं। सबसे पहला आता है जन पर्पस के आधार पर, पहला आता है जनरेशन के आधार पर, दूसरा हो जाएगा वर्किंग के आधार पर, तीसरा हो जाएगा साइज और कैपेसिटी के आधार पर, और चौथा हो जाएगा पर्पस के आधार पर। तो यहाँ पर आएगा पर्पस। बात करें जनरेशन के आधार पर तो first generation, second generation, third generation, fourth generation, fifth generation. बात करें वर्किंग के बारे में तो digital computer, analogue computer, hybrid computer. बात करें साइज और कैपेसिटी के आधार पर तो पहला हो जाएगा माइक्रो कंप्यूटर, जिसे हम लोग पीसी यानी कि पर्सनल कंप्यूटर भी कहते हैं, जो कि आमतौर पर हम लोग यूज़ करते हैं। अगला है मिनी कंप्यूटर, जिसे हम मिड रेंज कंप्यूटर भी कहते हैं। फिर आता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, देन आता है सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर। बात करें पर्पस के आधार पर तो जनरल पर्पस और स्पेशल पर्पस, इनके बारे में हम लोग बारी-बारी से चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे। अब हम अगला जो टर्म है वो है इनपुट डिवाइस। अब ये इनपुट डिवाइस क्या होती है? तो इनपुट डिवाइस कुछ ऐसे डिवाइस होती है जो यूज़र के द्वारा दिए गए निर्देशों और डेटा को कंप्यूटर तक पहुंचाने का काम करता है। इन डिवाइसेस के जरिए ही यूज़र अपने किसी कार्य को करवाने के लिए कंप्यूटर को निर्देश देता है, इंस्ट्रक्शन देता है।
कहने का तात्पर्य यह है कि जिन डिवाइस की मदद से डेटा, शब्द, आंकड़े आदि कंप्यूटर की मेमोरी को दिए जाते हैं ताकि यूजर के जो निर्देश हैं उसके अनुसार कार्य हो सके, उसको हम बोलते हैं इनपुट डिवाइस। कम शब्दों में कहना चाहें तो इनपुट डिवाइस का प्रयोग डेटा और निर्देशों को इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम तक पहुंचाने के लिए किया जाता है। और यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिए गए हैं जैसे कि keyboard, mouse, scanner, joystick, track ball, light pen, touch screen, microphone, bar code reader, touch pad, graphic tablet, digital camera, gimbal tag reader, ठीक है। और आप लोगों को यहाँ पर जॉयस्टिक, कीबोर्ड, माउस, माइक, इनका यहाँ पर पिक्चर दिया गया है और ये सभी के सभी इनपुट डिवाइस हैं जिनकी हेल्प से आप डेटा या इंस्ट्रक्शंस को कंप्यूटर की जो यूनिट है वहाँ तक पहुँचाते हो। अगला आता है आउटपुट डिवाइस। तो आउटपुट डिवाइस उन पेरिफेरल्स को कहा जाता है जो कंप्यूटर से प्रोड्यूस किए गए आउटपुट को रिसीव या डिस्प्ले करते हैं। पेरिफेरल डिवाइसेस से मतलब है वे कंप्यूटर हार्डवेयर जिनका कार्य कंप्यूटर के लिए इनपुट व आउटपुट प्रदान करना होता है। यानी कि इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस को अगर आप मिला दें तो उसको आप कहेंगे पेरिफेरल डिवाइसेस। बट अगर आप उनको अलग-अलग बांट दें कि भैया ये इनपुट डिवाइस है, ये आउटपुट डिवाइस है, तो प्रोसेस्ड डेटा को डिस्प्ले करने के लिए, प्रेजेंट करने के लिए जो डिवाइसेस यूज की जाती हैं उसको हम बोलते हैं आउटपुट डिवाइस। जैसे कि जो आउटपुट है वो दो टाइप का हो सकता है, या तो वो आउटपुट सॉफ्ट हो सकता है या तो हार्ड हो सकता है। तो ऐसी डिवाइस जो आपको सॉफ्ट कॉपी में रिजल्ट प्रोवाइड करती हैं, आउटपुट प्रोवाइड करती हैं, उसको हम बोलते हैं सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस। जैसे कि मॉनिटर, मॉनिटर में जो आपको कंटेंट डिस्प्ले होता है ना तो आप उसको छू सकते हो, सिर्फ उसको आप पढ़ सकते हो, महसूस कर सकते हो, और जो डेटा होता है सॉफ्ट वाला वो टेम्परेरी होता है, परमानेंटली नहीं होता है। बात करें मॉनिटर के बारे में तो इसके भी कई टाइप्स हैं, जैसे कि सीआरटी। अगर आप लोगों ने आज से लगभग 10 से 15 साल पहले वाले जो कंप्यूटर देखे होंगे तो उसमें आप देखते थे कि एक होती थी टीवी जैसा मॉनिटर, तो इसको हम बोलते हैं सीआरटी, कैथोड रे ट्यूब। अगला है एलसीडी यानी कि liquid crystal display. Next LED, यानी कि लाइट इमिटिंग डायोड। तो जो ये आपके हैं C R T, L C D, T F T, L E D, ये सभी की सभी क्या हैं, मॉनिटर हैं। Speaker, projector, headphone, sound card, ये क्या हैं, ये सभी के सभी सॉफ्ट कॉपी आउटपुट डिवाइस हैं। अगला आता है हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस, यानी कि वो आउटपुट जिसको आप हाथों से छू सकते हैं और वो परमानेंट होता है, ऐसी डिवाइस को बोलते हैं हार्ड कॉपी आउटपुट डिवाइस। इनसे जो आपको आउटपुट मिलता है वो परमानेंटली होता है, उसे आप हाथ से छू सकते हो। जैसे कि प्रिंटर, मान लीजिए आपने किसी रिजल्ट को या किसी डेटा को प्रिंट करवाया तो वो जो प्रिंट आउट रहता है वो परमानेंटली होता है और उसे आप हाथ से छू भी सकते हो। तो प्रिंटर और प्लॉटर ये भी आपकी आउटपुट डिवाइस ही हैं, बट इनसे जो आपको रिजल्ट मिलता है वो हार्ड कॉपी कहलाती है। मॉनिटर, स्पीकर और ये रहा प्रिंटर, ठीक है। तो ये आपके आउटपुट डिवाइस हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस आप मिस ना कर सकें। अगला टॉपिक आता है सीपीयू। तो सीपीयू का full form central processing unit होता है। तो कंप्यूटर के सारे इनपुट और आउटपुट उपकरण सीपीयू से आंकिक तथा तार्किक यानी कि अर्थमेटिकल और लॉजिकल कम्युनिकेशन के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसी कम्युनिकेशन व्यवस्था के माध्यम से इनपुट आउटपुट उपकरण हर तरह की डेटा सीपीयू को भेजते रहते हैं और सीपीयू भी इनपुट आउटपुट उपकरण को हर तरह की डेटा का आदान प्रदान करता रहता है। सीपीयू कंप्यूटर के जो वर्किंग सिस्टम है उसको और बेहतर करने के लिए system clock, address bus, memory, secondary storage आदि पर निर्भर रहता है, डिपेंड रहता है। मदरबोर्ड पर स्थापित सारे माइक्रोचिप्स सीपीयू के लिए एक सैनिक की तरह काम करते हैं। सीपीयू अपने कार्य प्रणाली को सुव्यवस्थित करने के लिए इन सभी माइक्रोचिप्स का सहारा लेता है। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, तो जो ये इमेज है ये सीपीयू की है जिसे हम लोग मदरबोर्ड पर इंस्टॉल करते हैं। तो जो मदरबोर्ड होता है उसमें एक सेक्शन होता है, ठीक है, एक बोल सकते हो एक जगह होती है जहाँ पे हम लोग सीपीयू को इंस्टॉल करते हैं, सीपीयू को बैठाते हैं। तो जो सीपीयू था इसको हमने यहाँ पर बैठा दिया है। बिठाने के बाद इसमें लगाया जाता है सीपीयू फैन, जो कि सीपीयू को ठंडा करने का काम करता है। तो जो ये आपको दिख रहा है फैन, ये क्या है? ये है सीपीयू फैन, जो कि पहले हमने क्या किया, मदरबोर्ड पे सीपीयू रखा, सीपीयू रखने के बाद हमने ऊपर से सीपीयू फैन इंस्टॉल कर दिया। तो ये आपको इमेज दिख रही है, ये सीपीयू की इमेज है। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का पूर्ण रूप है, इसे हम कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं और सीपीयू को ही हम लोग शॉर्ट में माइक्रो प्रोसेसर भी कहते हैं। यह एक सेमीकंडक्टर डिवाइस है जो कि दिए गए डेटा और निर्देशों को प्रोसेस करके आउटपुट प्रोड्यूस करता है। सीपीयू के तीन मेन कंपोनेंट ALU, CU और MU हैं। ALU का full form arithmetic logic unit होता है, CU का फुल फॉर्म कंट्रोल यूनिट होता है और MU का फुल फॉर्म मेमोरी यूनिट होता है। इंटेल 4004 पहला माइक्रो प्रोसेसर था। अब बात यह आती है कि सीपीयू के फंक्शन क्या हैं, सीपीयू के कार्य क्या हैं। तो सीपीयू का कार्य क्या है? यह डेटा, इंटरमीडिएट रिजल्ट और इंस्ट्रक्शन, जिसको बोलते हैं प्रोग्राम, उसको स्टोर करता है, प्रोसेसिंग का काम करता है, मेमोरी से डेटा और इंस्ट्रक्शन को रीड करता है, कंप्यूटर के जो पार्ट्स हैं उसको कंट्रोल करता है, इंफॉर्मेशन फ्लो की टाइमिंग भी कंट्रोल करता है। तो ये सारे जो बेसिक काम हैं ये सीपीयू करता है। इसके अलावा भी कई सारे काम हैं जो कि सीपीयू के द्वारा किए जाते हैं। जो सीपीयू है इसके तीन मेन कंपोनेंट थे, सीयू, एयू और एमयू। बात करें सीयू के बारे में तो कंट्रोल यूनिट सीयू का फुल फॉर्म है। कंप्यूटर के सभी कंपोनेंट, प्रोसेसिंग, उनको कंट्रोल करना इसका मेन काम है। सीयू को ही हम लोग कंप्यूटर सिस्टम का नर्वस सिस्टम भी कहते हैं। अगला आता है एयू, तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, सभी अर्थमेटिकल और लॉजिकल, जिसमें आपकी कंपैरिजन, डिसीजन मेकिंग एटसेट्रा, ये सारे ऑपरेशन आते हैं, उनको करता है और उसको एग्जीक्यूट करने के प्रति रिस्पॉन्सिबल होता है। और इसका फुल फॉर्म तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अगला टर्म आता है एमयू, तो एमयू का फुल फॉर्म मेमोरी यूनिट, जिसे हम लोग स्टोरेज कहते हैं, होता है। यह एक टेम्परेरी स्टोरेज है जो कि डेटा प्रोसेसिंग के दौरान डेटा को स्टोर करता है। बेसिकली आपने नाम सुना होगा रजिस्टर के बारे में, तो जो रजिस्टर मेमोरी होती है उसको ही हम लोग एमयू यानी कि मेमोरी यूनिट कहते हैं और इसकी एक्सेस स्पीड काफ़ी फास्ट होती है।
तो आज की इस क्लास में हम लोग इतना रखते हैं, इसके बाद हम लोग अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। अगर आप लोगों को बैच ज्वाइन करना है तो आपको सिंपली व्हाट्सएप नंबर seven six zero seven four one double eight one seven इस नंबर पे कांटेक्ट कर लेना है, तो मैं आपको कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हो। सो गाइस, जय हिंद, थैंक यू फ्रेंड्स।